शहरों में उपलब्ध हजारों प्रकार की सुख सुविधाओं के बावजूद मेरा मन हिमालय की इन कंदराओं में ही क्यों भटकता है, जहां न तो राशन है, न बिजली, न सड़क, न गर्म पानी और न ही मोबाइल में सिग्नल। और तो और ठंड ऐसी कि जेठ के महीने में भी आपके हाड़ कंपा दे। चढ़ाई ऐसी कि अच्छे खासे आदमी का भी दम उखाड़ दे। फिर भी न जाने क्यों मैं बार बार इस बर्फीली सोड़ को खाने के लिए यहाँ पहुंच ही जाता हूँ। न केवल मैं बल्कि मेरा साथी Makku भी मेरे साथ कंधे से कंधा मिलाकर इस दुरूह सफर पर साथ में चलता ही रहता है। आइए जानते हैं कि इसका राज क्या है। यदि आप केवल सैर सपाटे के अतिरिक्त इन पहाड़ों के विषय में, वन्य जीवों के विषय में और यहाँ की वनस्पतियों के विषय में भी जानना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए खास होने जा रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं Ralam Glacier का यह अद्भुत सफर Makku के साथ। हमारा सफर शुरू होता है Munsyari से। आज हम 14 मई 2024 की शाम को राजकीय वाहन से इस लंबी दूरी गश्त हेतु निकले। शाम साढ़े सात बजे हम लीलम गांव पहुंचे। यहाँ पर प्रहलाद दा बहुत ही मिलनसार व्यक्ति हैं। हमारी टीम के तीन लोग हिमांशु, अनिल और कपिल तो हमारी वन विभाग की चौकी में ठहरे, जबकि मैं, कैलाश और रमदा प्रहलाद दा के घर पर रुके। रात का खाना बहुत टेस्टी था और उसके बाद हम सो गए क्योंकि कल हमें एक लंबी यात्रा पर निकलना था। आज पंद्रह तारीख की सुबह जल्दी उठकर हम तैयार हुए, प्रहलाद दा की दुकान में चाय पी और साढ़े छह बजे हम निकल पड़े एक ऐसी यात्रा पर जो हमें केवल प्राकृतिक सौंदर्य के नज़ारे ही नहीं दिखाने वाली थी, बल्कि विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधों एवं वन्य जीवों की हमारी समझ भी बेहतर करने वाली थी। यही नहीं, हम इस क्षेत्र के लोगों के रहन सहन, खान पान तथा रीति रिवाजों को भी समझने जा रहे थे। इसके साथ ही हमारा उद्देश्य वनाग्नि एवं वन्य जीवों पर होने वाले अपराधों के प्रति स्थानीय नागरिकों को सेंसिटाइज करना भी था। इस प्रकार हम चलते चलते बुई गांव को पार करते हुए लगभग सुबह के नौ बजे पातू गांव के सरपंच श्री दुर्योधन ढकरियाल जी के घर पर पहुंचे। यहाँ पर उन्होंने हमारे लिए नाश्ते में हरी सब्जी, मड़ुए की रोटी के साथ ही एक कटोरा गर्मा गर्म घी भी तैयार करके रखा हुआ था। हमने इस ताजगी भरे पहाड़ी भोजन का आनंद लिया। यहाँ पर Makku को रिंकी और कुक्कू नामक दोस्त भी मिले।
Linky and Makku, they are playing together.
हाँ हाँ।
उसका नाम क्या है छोटे वाले का?
ये कुक्कू।
और ये कुक्कू भी आ गए हैं अब यहाँ पर। तीन तीन दोस्त बने हुए हैं।
नाश्ता कर लेने के बाद हमने श्री दुर्योधन ढकरियाल जी एवं उनके गांव के अन्य लोगों को वन्यजीव सुरक्षा के संबंध में जागरूक किया।
साहब वो हमारा भाई सब लमसारा मकान है ना, वहाँ सब टूटा है, भालू ने सब कर दिया वहाँ साहब।
अच्छा, हाँ हाँ, अच्छा,
तो चल नहीं पाता साहब मैं, तभी अभी राशन में वहाँ पहुँचा रहा हूँ, कल से रोज की रोज राशन नहीं पहुँचा रहा वहाँ। आप क्या करें?
पातू के हाँ। अभी कहाँ जा रहे हो? अच्छा, कहाँ से लाते हो? अरे वेरी गुड, ठीक है।
इसके बाद हमने उनसे विदा ली एवं चल पड़े अपने आज के पड़ाव Lingurani की ओर। पातू गांव पार करते ही एक जबरदस्त धार गाटा लूप्स के साथ हमारे स्वागत में खड़ी थी।
पातू गांव से के टॉप में पहुंच चुके हैं। यहाँ पर को 20 से 25 गाटा लूप्स और 60 डिग्री का ग्रेडियंट। हमारे साथी अनिल चंद। अब हम आपको यहाँ से पार दिखाते हैं। ये देखिए मिलम की ओर जाती हुई रोड साफ दिख रही है। इसको जूम करके दिखा देते हैं आपको। देखिए, और हम हैं इस ऊंचाई पर। वो रहा पातू गांव जहाँ से हम नाश्ता करके निकले थे, वो रहा।
पौन घंटे की इस खड़ी चढ़ाई के बाद हम इस धार के टॉप पर पहुंच चुके थे। यहाँ से Munsyari, लीलम एवं मिलम रोड का विहंगम नज़ारा दिखाई देता है। कुछ देर यहाँ रुके, जूस पीकर स्वयं को तरोताजा किया। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमें सफ़र इतना शानदार लगने लगता है कि हम मंजिल का ख्याल भी भूल जाते हैं, क्योंकि इस खड़ी धार को काटने के बाद ज्यों ही चिनार के पेड़ों से भरा हुआ यह हरा भरा जंगल आया और रास्ता भी चढ़ाई के बाद उतराई वाला, वाह मजा आ गया। हमारी सारी थकान काफूर हो गई थी और हम बहुत आनंदित हो उठे। Makku की स्पीड भी डबल हो गई थी, क्योंकि जंगल इतना घना था कि ऊपर से सूरज की रोशनी भी हम तक नहीं पहुंच रही थी, तो हम गर्मी से भी अपने आप को बचा ले जा रहे थे।
यदि हम यहाँ पर जनवरी और फरवरी में आए होते, हाँ, तो बिल्कुल नारंगी रंग की छटा
मैं थोड़ा सा इन चिनार के पेड़ों के बारे में आपको बता दूं। ये जाड़े के दिनों में बहुत खूबसूरत समा बांध देते हैं, जैसे कि पूरा जंगल नारंगी रंग का हो गया हो। ये चिनार के पेड़ हमारे जम्मू कश्मीर राज्य के राज्य वृक्ष तो हैं ही, इसके साथ ही कनाडा के राष्ट्रीय वृक्ष भी हैं। रास्ते में कई जगह पर पानी के छोटे बड़े स्रोत हैं, जहां पर पानी पीकर हम अपने आप को एनर्जाइज कर ले रहे थे। इस उतराई को क्रॉस करते करते साढ़े ग्यारह बज गया था। नीचे उतरने पर हमें एक साफ सुथरी कल-कल करती हुई गाड़ मिली, जिसे पिल्थी गाड़ कहा जाता है। हम सभी टीम मेंबर्स ने यहाँ पर कुछ क्षण जल क्रीड़ा का आनंद लिया। इतनी सुरम्य वादियों के बीच जब कहीं पानी मिल जाए तो हर किसी का मन मचल ही उठता है। कुछ देर मौज मस्ती के बाद हमें मंजिल की याद आ गई तो हमें पिल्थी गाड़ पार कर दोपहर की तेज धूप में दूसरे पहाड़ पर चढ़ने का मन बनाना ही पड़ा। हम एनर्जी कंजर्व करते हुए धीरे धीरे चढ़ाई चढ़ रहे थे कि सामने पहाड़ पर अचानक से दो काकड़ चढ़ते हुए दिखाई दिए। वाओ, सारी थकान मिटा दी इन्होंने तो। जब काकड़ बोलता है तो कुत्ते के भौंकने की सी आवाज सुनाई देती है, इसलिए इसको बार्किंग डियर भी कहते हैं। साथ ही इस जानवर को इंडियन मंटजैक भी कहते हैं। यह जीव साउथ एशिया और साउथ ईस्ट एशिया में अच्छी तादाद में पाया जाता है और यहाँ की बायोडायवर्सिटी का एक अभिन्न अंग है। इन सभी नज़ारों का आनंद हमारा Makku भी भरपूर ले रहा था।
Look our Makku enjoying.
दोपहर की इस प्रचंड धूप में लगभग डेढ़ घंटे की खड़ी चढ़ाई चढ़ने के बाद हम इस एक छोटे से मंदिर पर पहुंचे। अरे वो देखिए सामने मैनसिंह टॉप। पहले Munsyari से मिलम को जाने के लिए लोग लीलम गांव से मैनसिंह टॉप की सीधी चढ़ाई करते थे और फिर बबलधार होते हुए रणगाड़ी उतरते थे और इसी में उन्हें पूरा एक दिन लग जाता था। लेकिन अब रोड बन जाने से ग्रामीण रणगाड़ी तक सीधे वाहन से पहुंच जाते हैं। आशा है कि अगले छह महीने में यह सड़क मिलम तक कनेक्ट हो जाएगी।
अब खरसू के पेड़ दिखने लगे हैं, अर्थात हम करीब करीब 3000 के आसपास पहुंच चुके हैं। और ये बुरांस अभी तक पूरा गिरा नहीं है और चार चांद लगा रहा है इस पूरे स्थान की खूबसूरती को।
चलते हैं।
दोपहर का लगभग डेढ़ बज चुका है और हमें भूख भी काफ़ी लग रही है, लेकिन अगर हम खाना बनाने के लिए रुक जाते हैं तो एक डेढ़ घंटा बर्बाद होगा और हम आज की मंजिल पर समय से नहीं पहुंच पाएंगे। इसलिए कुछ देर मंदिर के पास विश्राम किया, कुछ बिस्किट्स खाए और फिर आगे को एक सीधी ढलान की दिशा में बढ़ने लगे। दोस्तों, ढलान पर उतरना कुछ क्षण के लिए तो अच्छा रहता है, परंतु जब ढलान खत्म होने के बाद दोबारा चढ़ाई शुरू होती है तो हमारी मसल्स और लंग्स दोनों ही जवाब दे जाते हैं। इसलिए मेरा मानना है कि ट्रैक यदि सीधा चढ़ने वाला हो तो हम इसके लिए अपना मन बना लेते हैं और जैसे जैसे हम हाइट गेन करते जाते हैं तो वनस्पतियां भी बदलने लगती हैं और इस प्रकार व्यूज भी चेंज होने लगते हैं। इसके साथ ही घड़ी का अल्टीमीटर देखकर हमारे भीतर का कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ने लगता है। अब हम मंदिर से करीब तीन किलोमीटर नीचे उतर चुके हैं और Ralam नदी से यहाँ ज़्यादा दूर नहीं है। यहाँ पर हमें पातों गांव के तीन युवक अपने घोड़ों के साथ अपने गांव की ओर वापस लौटते हुए मिले।
दो किलोमीटर?
कम होगा।
अच्छा, आप कहाँ के हो? पातू के हो? ठीक ठीक, चलो बढ़िया।
यहाँ पर चट्टानों में उगी हुई यह वाइट पल्पी लीव्स वाली वनस्पति पत्थर चट्टा है, जिसे पाषाण वेद या पहाड़ी भाषा में सिलफोड़ भी कहते हैं। इसके पत्ते पथरी या स्टोन की बीमारी का रामबाण इलाज भी हैं। अब हम उस छोटे से मंदिर से लगभग चार किलोमीटर नीचे उतरकर Ralam नदी के बिल्कुल नजदीक पहुंच चुके थे, परंतु फिर से एक खतरनाक चढ़ाई। हो, जैसे तैसे अपने फेफड़ों में लंबी सांस भरी और चल पड़े। इस बार फिर से एक शानदार घना जंगल, लेकिन इस बार यहाँ चिनार या मैपल के साथ ही पांगर की भी बहुतायत पाई गई। इसे कश्मीर में बलूत नाम से जाना जाता है, जबकि अंग्रेजी भाषा में इसे हॉर्स चेस्टनट कहते हैं। इसे जंगली जानवर जैसे लंगूर और भालू बहुत पसंद करते हैं, जबकि स्वीट चेस्टनट नामक पांगर भी होता है जिसे हम लोग खाते हैं। और यह स्वीट चेस्टनट आपको भवाली और नैनीताल के हिस्से में पर्याप्त मात्रा में मिल जाएगा। इस फॉरेस्ट की सघनता जैसे ही कम होने लगी, हमें एक छोटी सी दुकान दिखाई दी, जहां पर तीन बड़े-बड़े कुत्तों ने जबरदस्त आवाज के साथ हमारा स्वागत किया। और यही वह जगह थी Lingurani, जहां पर आज का हमारा पड़ाव ठहरने वाला था।
शाम का चार बज गया था, मतलब हम साढ़े नौ घंटे पैदल चलकर 20 किलोमीटर की दूरी तय कर चुके थे। यहाँ पहुँचते ही मैंने दुकान वाले भैया को जल्दी से खिचड़ी उबालने को बोला, क्योंकि भूख से हमारा बुरा हाल था। खिचड़ी खाई, फिर देखा यहाँ पर को भारत सरकार का एक छोटा सा वेदर स्टेशन। पूरे Ralam वैली का टेम्परेचर और यहाँ के अदर वेदर अपडेट्स हमें इसी वेदर स्टेशन के द्वारा मिलते हैं। हम Lingurani में रुकें और लिंगुड़े की सब्जी न खाएं तो मज़ा ही नहीं आएगा, तो इसलिए आज हमने खूब सारा लिंगुड़ा इकट्ठा किया है। कुछ और हमारे साथियों के द्वारा लाया जा रहा है और आज रात को यहाँ पर को रोटी के साथ हमारे लिए लिंगुड़े की सब्जी बनाई जाएगी। स्थानीय निवासियों से उनके रीति रिवाजों एवं उनके जीवन की जटिलता के बारे में बातचीत की, खाना खाया और चूंकि कल Ralam Glacier को हिट करना है और लंबी दूरी तय करनी है, इसलिए इस सपने को अपने मन में रखते हुए, मन में कई प्रकार के भावों से भरे हुए मीठे मीठे सपने देखते हुए आने वाले दिन के प्रति हमारा एक्साइटमेंट भी हमें गहरी नींद में सो जाने से रोक नहीं पाया। मिलम Glacier के पूरे ट्रैक की खूबसूरती, एक्साइटमेंट, वहाँ की डिफ़िकल्टीज और वहाँ के लोगों के जनजीवन के विषय में और अधिक गहराई से जानने के लिए आप इस वीडियो के सेकंड पार्ट को अवश्य देखिएगा। जय हिंद।